बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। linear algebra क्या होता है? आप में से काफ़ी लोग परेशान होते हैं कि यार अलजबरा बहुत मुश्किल चीज़ है और linear algebra तो उससे भी मुश्किल चीज़ है। इसमें वेक्टर्स आ जाते हैं, मेट्रिसेस आ जाते हैं और उनको किस तरीके से हमने डिज़ोल्व करके या प्रोडक्ट बनानी होती है, डिफरेंट किस्म से हमने उसे ऐड और मल्टीप्लाई करना होता है। ये सारी की सारी परेशानियाँ मुझे पता होती हैं, लेकिन इस एक सीरीज़ के अंदर जो मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा रहा हूँ Zero to Math की, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है, आप अगर इसको अच्छे से सीख लेते हैं तो आप बहुत ईजी वे में आसानी के साथ urdu के अंदर देसी मिसालों के साथ अलजबरा को सीख जाएंगे। तो linear algebra को स्टार्ट करने से पहले आपको जो मैंने पिछले लेक्चर सारे दिए हुए हैं, प्लीज़ उसको ज़रूर मास्टर कर लीजिएगा। अगर आपने नहीं किए हुए तो मैं आपको कहूँगा कि यहाँ पे इस वीडियो को पॉज करें और पिछले लेक्चर्स को जाके देखें। Let's dive into linear algebra. Linear algebra होता क्या है और अलजबरा क्या होता है, हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। अगर हम अलजबरा की बात देखें, अलजबरा, अगर हम अलजबरा देखें तो अलजबरा क्या है बेसिकली? अलजबरा आपके पास जब भी आप किसी चीज़ को अननोन यानी कि ब्रोकन पीसीस से आप कोई चीज़ को बनाते हैं उसी को अलजबरा बोलते हैं। इसकी डेफिनेशन मैंने आपको बार बार बताई है। अल जबर से ये वर्ड निकला है, अल जबर ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है कि रीयूनियन फ्रॉम ब्रोकन पीसीस, यानी कि आपके पास कुछ ब्रोकन पीसीस मौजूद हैं, आप उसकी बेस पे अपने पास डिफरेंट चीज़ों को बनाते हैं। ये तो हो गया अलजबरा। और linear algebra क्या होता है? ऐसा अलजबरा जो यहां पे मैं लिखता हूं linear algebra. Linear algebra होता है जो data science के अंदर ऐसा अलजबरा जो बेसिकली वेक्टर्स या वेक्टर स्पेसेस के बारे में बात करे, वेक्टर्स और वेक्टर स्पेसेस, स्पैन्स, इसके अंदर स्पैन लिख देता हूँ मैं। फिर इसके बाद आप मेट्रिसेस, मैट्रिक्स जो होते हैं हमारे कालिब वगैरह, उनको देखते हैं। और वेक्टर्स की जब भी हम बात करते हैं तो हमारे पास इस तरीके से एक लाइन आती है और उसकी एक डायरेक्शन होती है। तो अलजबरा का मतलब है broken pieces, for sure we know that कि ब्रोकन पीसीस से किसी चीज़ को जोड़ना। लीनियर का मतलब क्या होगा? लीनियर का मतलब ये है कि ऐसे जोड़ना कि हर एक चीज़ का पैटर्न लाइन में रहे, यानी कि लीनियरली वो इस तरीके से रहे। जब कभी भी जब हम अलजबरा को ड्रॉ करें वो ना तो कर्व बनाए, मतलब ऐसी चीज़ ना हो, ना ही वो कुछ इस तरीके से फंक्शंस वगैरह बनाने लग जाए, और ना ही हमारे पास कोई हाइपरबोला आए, ना इस तरीके से कोई भी चीज़ है। हमारे पास सिर्फ और सिर्फ लीनियर कोऑर्डिनेट्स चीज़ों के आए, ठीक है। तो इसको हम इस वजह से linear algebra बोलते हैं। ऑब्वियसली इसके अंदर इक्वेशंस मौजूद होती हैं जो अलजबरा की इक्वेशन है। अलजबरा के अंदर क्या होता है, जब नंबर्स आते हैं टू प्लस थ्री, ये एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, इसके अंदर ये अरिथमेटिक है, ये नंबर है हमारे पास, और अगर हम इसके साथ एक्स लगा दें और हमें एक्स को फाउंड करना हो या फाइंड करना हो, इसी चीज़ को हम अलजबरा बोलते हैं। और ये एक मैथमेटिकल जो हमारे पास इक्वेशन आ जाती है। तो ब्रोकन पीसेस से जब हम चीज़, किसी चीज़ को बनाते हैं उसको बोलते हैं अलजेब्रा। और linear algebra के अंदर काफ़ी टर्म्स होती हैं जिसमें वेक्टर्स, वेक्टर स्पेसेस, मैट्रिसेस और लीनियर इक्वेशन के सिस्टम्स को हम डील करते हैं, लीनियर इक्वेशन के सिस्टम्स को। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ लीनियर इक्वेशंस के सिस्टम को हम डील करते हैं, ठीक है। अब यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि हमारे पास जो linear algebra है वो क्या होता है, ठीक है। अब वेक्टर्स की बात करेंगे और इससे आगे चलेंगे हम, आहिस्ता आहिस्ता आपको ये सारी चीज़ें बहुत ईजिली समझ आ जाएंगी, डोंट वरी अबाउट एनीथिंग। अगर आपको linear algebra का नहीं पता तो सबसे पहली जो हमारे पास चीज़ होती है जब भी हम अलजेब्रा को देखते हैं तो हमारे पास होते हैं वेक्टर्स या वेक्टर। वेक्टर क्या होता है? वेक्टर कोई भी एक चीज़, फॉर एग्जांपल मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि मैंने गाड़ी चलाई और गाड़ी की स्पीड थी जनाब 120 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, यानी कि मैं 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे गाड़ी चला रहा था और मैं कितनी देर में पहुंच गया? दो घंटे में, दो आवर में मैं पहुंच गया। अब आप कहेंगे यार ये बंदा पागल है, ना हमें ये बता रहा है कि पॉइंट ए इसका क्या था, ना ये बता रहा है इसका पॉइंट बी क्या था, और ये भी नहीं बता रहा कि ए से बी गया है या बी से ए गया है, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास वेक्टर्स का तसव्वुर आता है। ये हो गया हमारे पास साइज या डायमेंशन। इसके साथ जब डायरेक्शन हमारे पास आ जाती है, डायरेक्शन जब आ जाती है तो इसको हम बोलते हैं वेक्टर। तो वेक्टर क्या हुआ? कोई भी एक क्वांटिटी जिसकी एक डायरेक्शन भी हो, यानी कि कोई भी चीज़ जिसकी एक डायरेक्शन भी हो। से फॉर एग्जांपल मेरी जो यहाँ पे अगर आप बात करें, हमारे पास अगर 120 की स्पीड से कोई बंदा जा रहा है, ठीक है, किस साइड पे जा रहा है और कौन सी डायरेक्शन उसके अंदर इन्वॉल्व है, उसको, उस डायरेक्शन को हम बोलते हैं डायरेक्शन प्लस क्वांटिटी को हम बोलते हैं ए वेक्टर। और वेक्टर को डिनोट किया जाता है ऊपर इस तरीके से एक निशान लगा के, यानी कि ए वेक्टर है तो ए के ऊपर ऐसे एरो आ जाएगा, बी वेक्टर है तो बी के ऊपर एरो आ जाएगा, सी वेक्टर है तो सी के ऊपर आ जाएगा, इसको वी वेक्टर बोलेंगे तो वी के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास कुछ इस तरीके से स्पीड के साथ अगर डायरेक्शन आ जाएगी तो हमारे पास ये क्वांटिटीज इस वजह से हमारे पास इसको वेक्टर बोलते हैं। अब वेक्टर की आपको समझ आ गई। वेक्टर का मतलब ये है कि आप एक पॉइंट से स्टार्ट करें, दूसरे पॉइंट पे जाएं और उसके आगे एक एरो का निशान हो, ठीक है। अब वेक्टर को समझने के लिए आपको और भी अच्छे से मैं एक चीज़ समझाता हूं। यहाँ पे आपको याद होगा कि वेक्टर्स को या linear algebra को जब हम ज्योमेट्रिकली देखते हैं तो बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट हमारे और भी क्लियर हो जाते हैं। और अलजेब्रा जब साइंस में पढ़ाया जाता है तो ज्योमेट्री को भी साथ में पढ़ाया जाता है, ख़ासतौर पे linear algebra जब भी पढ़ाया जाता है। अब मैं आपको जो चीज़ समझाने वाला हूँ वो हैं हमारे कोऑर्डिनेट्स।